सावन में सांप देखने का क्या है मतलब? क्या होने वाला है आगे? क्या है पांच बड़े संकेत? बरसेगी भोले बाबा की कृपा या होने वाली है कोई अनहोनी घटना? क्या होता है जब सावन के पवित्र माह में सपने में हो जाएं सांप के दर्शन? बाईस जुलाई से सावन का पवित्र माह प्रारंभ हो चुका है। शिव मंदिरों में भीड़ ही भीड़ होगी। जगह जगह कांवड़ यात्रा शुरू हो जाएगी। लोग जलाभिषेक के लिए तत्पर रहेंगे। ऐसे में क्या हो जब सपने में सांप के दर्शन हो जाए, और वो भी सावन के पवित्र माह में। कई लोग इसे शुभ मानते हैं, कई कहते हैं सावन में सांप का सपना देखना भगवान शिव शंकर की साक्षात कृपा है। लेकिन स्वप्न शास्त्र के अनुसार सांप देखने का अलग अलग अर्थ होता है। अगर कोई बार बार सपने में सांप देख रहा है या बार बार सांप को काटते हुए देखता है तो संभव है कि जातक काल सर्प दोष से प्रभावित है। ऐसे जातक को शीघ्र ही नासिक उज्जैन महाकाल ज्योतिर्लिंग में काल सर्प दोष की शांति करवा लेनी चाहिए। अभी हाल ही में यूपी के फतेहपुर के मलवा थाना क्षेत्र के सौरा गांव के चौबीस साल के विकास द्विवेदी के साथ बड़ी हैरान करने वाली घटना सुनी गई। विकास को चालीस दिन में सांप ने चार बार डसा था। विकास का कहना था कि उसने सपने में उसी सांप को देखा था। सपने में सांप ने उसे संकेत दिए थे कि वो दो बार और काटेगा और तब वो नहीं बच पाएगा। एक ही इंसान का सर्पदंश से बार बार प्रभावित होना काल्पनिक भी हो सकता है। ज्योतिष शास्त्र के जानकारों के अनुसार कहीं ना कहीं काल सर्प दोष के भीषण संकेत है। लेकिन अगर आप विकास से अलग ऐसे सपने बार बार देख रहे हैं जिसमें आपने सपने में मृत सांप देखा है तो ये बिल्कुल भी शुभ नहीं है। सावन में मरा हुआ सांप देखने का साफ मतलब है कि कहीं ना कहीं आपसे कोई गलती, कोई त्रुटि रह गई है। आप सावन माह में शिव मंदिर अवश्य जाएं, जलाभिषेक करें और भगवान शिव से क्षमा मांग लें। सावन माह में सपने में जीवित सांप देखने का मतलब है कि आपको जल्द ही कोई बड़ा आर्थिक लाभ होने वाला है। सावन में भगवान शिव आपकी कोई बड़ी समस्या हल करने वाले हैं। वो आपकी पूजा से काफी प्रसन्न है। सावन माह में नाग के दर्शन हो जाएं तो आप बहुत भाग्यशाली हैं। नाग को भगवान शिव के गले का हार कहा गया है। ऐसे में सपने में नाग के दर्शन का साफ मतलब है कि कोई बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, कोई अटका काम पूरा होने वाला है।
अगर आपने सपने में फन उठाया हुआ सांप देखा तो स्वप्न शास्त्र के अनुसार आपके साथ कुछ बहुत अच्छा होने वाला है। शिवजी की आपके और आपके परिवार पर बड़ी कृपा होने वाली है। जल्द ही आपको कोई लाभ होने वाला है। काफी समय से जिस मानसिक परेशानी से आप जूझ रहे थे, अब उसका निपटारा होने वाला है। सपने में सांप को पकड़ते हुए देखना भी स्वप्न शास्त्र के अनुसार बेहद शुभ है। इसका मतलब है कि जल्द ही आपके हाथ कोई बड़ा अवसर आने वाला है। भगवान शिव की कृपा से यह अवसर आपकी तरक्की के नए नए अवसर खोलने वाला है। कोई लोन लिया है तो चिंता ना करें, पैसों से जुड़ी कोई बड़ी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व होने वाली है। लेकिन अगर आपने सपने में सांप को काटते हुए देखा है तो स्वप्न शास्त्र के अनुसार ये आने वाले समय में कोई गंभीर बीमारी के संकेत हो सकते हैं। अगर सपने में सांप आपके पीछे पड़ा हो और आपको काट ना पाए तो इसका मतलब है कि जीवन में आपकी किसी बड़ी समस्या का अंत होने वाला है। तो मित्रों, क्या आपने भी किए हैं सावन माह में सपनों में सांप के दर्शन? कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे जितना हो सके शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कीजिए। हर हर महादेव।